रोते बिलखते लोगों की ये तस्वीरें America के एक स्कूल के बाहर की हैं, जहां पेरेंट्स अपने मासूम बच्चों की जिंदगी को लेकर सहमे हुए हैं। दरअसल America एक बार फिर गोलीबारी से दहल उठा है। टेक्सास के एक स्कूल में हुई गोलीबारी में उन्नीस बच्चों और दो टीचर समेत अब तक तेईस लोगों की मौत हो गई है। टेक्सास के एक प्राइमरी स्कूल में अठारह साल के युवक ने अंधाधुंध Firing की है, जिसमें स्कूल में मौजूद उन्नीस बच्चों की मौत हो गई और दो टीचर समेत चार और लोगों ने भी अपनी जान गंवा दी। इस हमले में कई लोग घायल भी हुए हैं, जिनका इलाज जारी है। इस वजह से मरने वालों का आंकड़ा और बढ़ सकता है। सुरक्षा बलों ने जवाबी कार्रवाई में हमलावर को भी मार गिराया है। क्वाड समिट से लौटते ही अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden को ये दर्दनाक खबर मिली, जिसके बाद उन्होंने देश को संबोधित किया। इस दौरान Biden पहली बार इतने भावुक नजर आए। उन्होंने कहा, मैं ये सब देखकर बहुत थक चुका हूँ। हम इसे ऐसे ही नहीं भूल सकते। हमें इसके लिए कुछ ज्यादा करना होगा। इस दर्द को एक्शन में बदलने का वक्त है।
Where in God's name is our backbone? To have the courage to deal with it and stand up to the lobbies. It's time to turn this pain into action.
Texas के गवर्नर ने इसे टेक्सास के इतिहास में गोलीबारी की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक करार दिया। हमलावर अठारह साल का एक युवक था और स्कूल में Firing करते हुए घुस गया। सामने फिर जो भी आया उसने उन पर गोलियों की बौछार कर दी। हमलावर को मासूम बच्चों पर गोलियां दागते हुए जरा भी रहम नहीं आई। हमलावर का नाम साल्वाडोर रामोस बताया जा रहा है। टेक्सास के इतिहास में ये अब तक का सबसे खौफनाक गोलीकांड था। टेक्सास के वाल्डे शहर में मौजूद इस स्कूल में छह सौ बच्चे पढ़ते हैं। व्हाइट हाउस में शोक के चलते राष्ट्रीय ध्वज आधा झुकाया गया है। हमलावर ने दूसरी, तीसरी और चौथी क्लास में पढ़ने वाले छोटे मासूम बच्चों को निशाना बनाया। टेक्सास के स्कूल में Firing की ये घटना कनेक्टिकट में दो हज़ार बारह में हुई Firing की याद दिलाता है। कनेक्टिकट के न्यू टाउन में एक हाई स्कूल में चौदह दिसंबर दो हज़ार बारह को बीस साल के युवक ने Firing की थी। इस हमले में छब्बीस लोगों की जान गई थी, इनमें बीस बच्चे शामिल थे। ये America के इतिहास की सबसे भयावह Mass Shooting थी, लेकिन America ने इस घटना से कोई सीख नहीं ली। एक रिपोर्ट के मुताबिक अकेले दो हज़ार बाईस में अप्रैल तक America में एक सौ चालीस गोलीबारी के मामले सामने आए। वहीं दो हज़ार उन्नीस में Mass Shooting के चार सौ सतहत्तर घटनाएं हुई थीं, जबकि दो हज़ार बीस में America में छह सौ ग्यारह ऐसी घटनाएं दर्ज की गईं। Biden प्रशासन को टेक्सास मास Firing से सीख लेने की जरूरत है। बंदूकों की बिक्री से लेकर गन लॉबी के खिलाफ जब तक America कोई बड़ा फैसला नहीं उठाएगा, तब तक दुनिया के इस सुपर पावर देश में आम लोग और मासूम बच्चे इसी तरह अपनी जान गंवाते रहेंगे।
ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देश और दुनिया की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा digital platform T V nine Bharatvarsh.